किसान नेता राकिश चिकैत ने बयान जारी करके कहा कि 36गर के नवा राइपूर में किसानों के धरना काफी दुनों से जारी है 36गर सरकार से भी किसानों की चर्चा हो चुकी है 27 और 28 अपरेल को मैं राइपूर पहुचने वाला हूँ जहां दो दिनों तक रहे कर किसानों के धरने में बैठूंगा सरकार से अनुरोध है कि पुलिस प्रशासन से दवाव बना कर सरकार किसानों को तंग ना करें राकिष्टिकेट ने कहा कि अपने छतिसगड प्रवास के दौरानवा किसानों और सरकार से चर्चा करेंगे उन्होंने किसानों के शांती की अपील करते हुए कहा कि किसान संगठित होकर शांती से बैठें और सरकार से बाचित का रास्ता निकाले धन्यवाद सभी का आज हम बात करेंगे च्छतिसगड की और च्छतिसगड में न्यू राइपूर एक जगे जहां पे किसानों की बहुत से जमीन उस मजारी है नया राइपूर बसरा है उन्हां पे किसानों का धरना चला हुआ है और काफी दिन से धरना किसानों का चल रहा अपनी किसानों की डिमांड वहां की है और सरकार से भी एक दो बार बैठ के उनकी बात चीत हुई अभी 27 और 28 अपरेल को हम राइपूर में रहेंगे महा जहां धरना चल रहा जहां पंचात अस्तल है वहां पंचात करेंगे सरकार उनको तंग ना करें पुलिस परसासन के दवाओं में उनको तंग ना करें उनकिसानों से भी बात करेंगे और बैठ के सरकार से भी बात चीत करेंगे दो दिन रहेंगे तो सरकार से भी बैठ के बात करेंगे और किसानों से भी और एक इसका रास्ता निकालने की कोशिस करेंगे पुलिस परसासन वैसे किसानों को तंग न करें हम वहाँ दो दिन के लिए आ रहे हैं और सभी किसान अपना संगठित होके शांती पून तरीके से बठें और सरकार से बाचीत का एक रास्ता निकाल ले राकेश टिकेत मुझे फरनगर ऐसा ही तमाम जानकारी के लिए देखते रहे ये निउस प्लस 21 आपके हक्की बात